जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी शानदार तरीके से चल रही होगी। दोस्तों आज आपके लिए हम नेक्स्ट पार्ट लेके आगे हैं मैनेजमेंट का, क्योंकि आपके लिए यहाँ से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आपके देखे जा रहे हैं इसी वीडियो से। तो आप सभी के लिए इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा पार्ट आपके फास्टली प्रोवाइड किए जा रहे हैं, क्योंकि आपके एग्ज़ाम जिससे कि नेक्स्ट डे जिसका भी एग्ज़ाम है उनको हेल्प मिल सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों, एंड इस वीडियो को आप सभी लास्ट तक ज़रूर देखें। ऐसा मत सोचिए कि यहाँ पे वन लाइनर है तो आप वन लाइनर नहीं करेंगे। वन लाइनर मैं इसलिए कराता हूँ कि आपको कम टाइम में ज़्यादा चीज़ें कवर हो पाएँ। ठीक है, मैं कराने का वो एमसीक्यू भी करवा सकता हूँ, बट वन लाइनर में आपके कम टाइम में ज़्यादा हम क्वेश्चंस कर पाते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि उपक्रम के जो सभी कार्य हैं, सभी कार्यों में जो कर्मचारियों का सहयोग प्राप्त करना क्या कहलाता है? तो दोस्तों आप सभी को पता है कि अगर कोई ऐसा कार्य है और उसमें कर्मचारियों का यदि सहयोग प्राप्त हो रहा है तो आप इसे आसानी से आंसर कर सकते हैं कि उपक्रम के सभी कार्यों में कर्मचारियों का सहयोग प्राप्त करना आपके कहलाता है दोस्तों सहभागिता। क्या कहलाता है दोस्तों? याद रखिएगा, सहभागिता कहलाता है आपके। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रशिक्षण अवधि में प्रशिक्षु को क्या प्राप्त होता है? प्रशिक्षण अवधि में, अब जैसे कि आपका जो ट्रेनिंग पीरियड होता है इसमें प्रशिक्षु को क्या प्राप्त होता है? तो एक अप्रेंटिस, अप्रेंटिस आपके लिए यहाँ पे प्राप्त होता है। ठीक है, जैसा कि आप, आप सभी को पता है, जो स्टूडेंट जैसे जिस, जिसने आपके आईटीआई किया होगा, जो नॉर्मल आपके जिस भी ट्रेड से किया होगा, उन्हें आपके क्या होता है कि जब उनका एक तरह से डिग्री आपकी उनकी कंप्लीट होती है तो वो एक साल के लिए आपके क्या करते हैं, आपके कहीं किसी कंपनी में वर्क करते हैं एज अ अप्रेंटिस। ठीक है, यहाँ पे अगर हम देखें तो उन्हें एक ऐसा सर्टिफिकेट मिल जाता है कि आपने इस संस्था में कार्य किया है। ठीक है, तो प्रशिक्षण अवधि में आपके प्रशिक्षु को क्या प्राप्त होता है? तो आप सभी को याद रखना इन्हें प्राप्त होता है अप्रेंटिस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तालिका या माल सूची किस प्रकार की परिसंपत्ति होती है आपकी? ये तो दोस्तों याद हो, ये आप सभी याद रखिएगा, ये चालू परिसंपत्ति होती है। ठीक है, माल सूची किस प्रकार की परिसंपत्ति होती है या तालिका जो होती है किस प्रकार की परिसं आपके परिसंपत्ति होती है, तो याद रखिएगा चालू परिसंपत्ति होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पूंजीवादी और समाजवादी इनके मध्य कौन सी अर्थव्यवस्था होती है दोस्तों? तो आप सभी को याद रखना है कि पूंजीवादी और समाजवादी के मध्य अगर हम देखें तो मिश्रित अर्थव्यवस्था होती है। कैसी अर्थव्यवस्था होती है दोस्तों? याद रखिएगा, पूंजीवादी और समाजवादी के मध्य आपके बात करें तो मिश्रित अर्थव्यवस्था होती है। ठीक है, फिर आपका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि प्रबंध विकास कार्यक्रम की धुरी है आपके क्या है आपके? तो एक तरह से स्वयं अभिप्रेरणा। क्या है दोस्तों? स्वयं अभिप्रेरणा है। प्रबंध अगर हम देखें विकास कार्यक्रम की धुरी क्या है आपके, तो आप सभी को याद रखना है कि स्वयं अभिप्रेरणा। ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पे तो क्या है आपके ये स्वयं अभिप्रेरणा। फिर जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सहायक बही की गणना के दौरान जब एक गलती हो जाती है तो क्या कहलाती है? तो दोस्तों ये कहलाएगी लागत निर्धारण त्रुटि। यानी कि अगर हम बात करें कोई आप किसी, अगर हम बात करें कोई अकाउंट को आप मैनेज कर रहे हैं किसी खाता से रिलेटेड, किसी संस्था के आप उसका मैनेजमेंट देख रहे हैं अकाउंट से रिलेटेड, तो यदि कोई उसमें गणना के दौरान कोई आपकी गलती हो जाती है तो आपके यह क्या कहलाता है? तो आपको याद रखना है लागत निर्धारण त्रुटि कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? लागत निर्धारण त्रुटि कहलाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि विभिन्न हितधारकों के लिए कौन सा विवरण तैयार किया जाता है दोस्तों? तो ये क्वेश्चन आपने पहले भी किया है कि विभिन्न हितधारकों के लिए कौन सा विवरण तैयार किया जाता है, तो आपको याद रखना है कि वित्तीय विवरण। कौन सा विवरण दोस्तों तैयार किया जाता है? वित्तीय विवरण आपके तैयार किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है बाजार मूलक विक्रय प्रयास किसमें किए जाते हैं? तो दोस्तों ये विपणन प्रबंधन में। जो बाजार मूलक विक्रय प्रयास हैं ये किसमें किए जाते हैं? तो दोस्तों याद रखिएगा ये विपणन प्रबंधन में किए जाते हैं। किसमें किए जाते हैं? विपणन प्रबंधन में किए जाते हैं। जैसे पैकिंग और ब्रांडिंग अगर हम देखें कि किसका कार्य होता है दोस्तों, तो याद रखिएगा पैकिंग और ब्रांडिंग जो होता है ना ये एक मार्केटिंग का आपके देखें तो कार्य होता है, या एक तरह से अगर हम देखें तो विपणन का कार्य होता है आपके। किसका कार्य होता है दोस्तों? विपणन का कार्य होता है आपके पैकिंग और ब्रांडिंग की अगर हम बात करें। ठीक है, जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिफल दर में परिवर्तनशीलता को किस रूप में जाना जाता है? तो प्रतिफल दर में जो परिवर्तनशीलता है इसे जोखिम के रूप में जाना जाता है। किस रूप में जाना जाता है? जोखिम के रूप में जाना जाता है जो प्रतिफल दर में परिवर्तनशीलता को। ठीक है, प्रबंध के संपूर्ण ढांचे की नींव किसे कहा जाता है दोस्तों? तो याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका, देखें क्वेश्चन टेन कि प्रबंध के संपूर्ण ढांचे को की नींव जो है किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा आप सभी संगठन को कहा जाता है दोस्तों। किसे कहा जाता है? याद रखिएगा संगठन को कहा जाता है प्रबंध के संपूर्ण ढांचे की नींव। ठीक है, नेक्स्ट है कर्मचारियों को पदोन्नति करना किस प्रकार की अभिप्रेरणा है? तो ये एक तरह से गैर वित्तीय अभिप्रेरणा है। कर्मचारियों की पदोन्नति करना, पद का एक तरह से पद में जिस पद पर है उसका अगर हम देखें तो एक तरह से बढ़ाना, ठीक है, किसी दूसरे पद पर। तो अगर हम बात करें कर्मचारियों की पदोन्नति करना किस प्रकार की अभिप्रेरणा होती है, तो ये गैर वित्तीय अभिप्रेरणा होती है। ठीक है, क्योंकि पद को बढ़ाया जा रहा है। ठीक है, कोई अगर हम बात करें ऐसा कोई वित्त से रिलेटेड, फाइनेंस से रिलेटेड अगर हम देखें तो आपके यहाँ पे नहीं बोला गया है। यहाँ पे ये बोला गया है कि कर्मचारियों की जो पदोन्नति करना है किस प्रकार की अभिप्रेरणा है, तो आपको याद रखना है गैर वित्तीय अभिप्रेरणा है आपके ये। ठीक है, नेक्स्ट है टेलर की जो क्रियात्मक फॉर्मेनशिप का विकसित रूप कौन सा है आपके दोस्तों? याद रखना है कार्यात्मक संगठन। टेलर की क्रियात्मक फॉर्मेनशिप का विकसित रूप कौन सा है दोस्तों? तो याद रखिएगा कार्यात्मक संगठन है आपके। ठीक है, टेलर की जो विकास क्रियात्मक जो फॉर्मेनशिप है इसका विकसित रूप कौन सा है दोस्तों? तो याद रखिएगा कार्यात्मक संगठन है आपके। ठीक है, नेक्स्ट है किस प्रकार के संप्रेषण की गति अपेक्षाकृत तीव्र होती है आपके? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इससे रिलेटेड हमने प्रीवियस क्वेश्चन भी किए हैं आपके कि अगर हम बात करें अनौपचारिक संप्रेषण, अनौपचारिक संप्रेषण की अगर हम बात करें तो इसके जो आपके संप्रेषण की जो गति होती है वो अपेक्षाकृत अगर हम देखें तो तीव्र होती है, यानी तेज़ी से अगर हम देखें तो संप्रेषण की जो गति होती है वो तेज़ी से होती है। किसमें?
अनौपचारिक। औपचारिक संप्रेषण आपको ऑप्शन दे दिया जाएगा, अनौपचारिक संप्रेषण आपको ऑप्शन दे दिया जाएगा। तो आपको याद रखना है कि जो संप्रेषण की गति अपेक्षा के तीव्र होती है किसमें, अनौपचारिक संप्रेषण में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि प्रबंध का वह कौन वह तंत्र कौन सा है जिसके माध्यम से प्रबंध अपना कार्य सुचारू रूप से संपन्न करता है। तो बहुत ही आसान सा है दोस्तों, जो प्रबंध है आपके देखिए कि किसके माध्यम से अपने कार्य को संपन्न करते हैं, तो आप सभी को पता है कि संगठन के माध्यम से। प्रबंध जो है आपके वह तंत्र है जो किसके माध्यम से प्रबंध अपना कार्य सुचारू रूप से संपन्न करता है, तो याद रखना है संगठन के माध्यम से। ठीक है, the next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सक्रिय प्रबंध किसे कहा जाता है। आपसे बात करें कि सक्रिय जो प्रबंध है किसे कहा जाता है, तो आप सभी को याद रखना है कि निर्देशन को कहा जाता है। सक्रिय प्रबंध अगर हम देखें कि किसे कहा जाता है दोस्तों, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर हम देखें आप सभी के सामने है दोस्तों। जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ना, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि आपके एक तरह से आपको, आपने जब डीपली पढ़ा है ना तो आपके लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन रहते हैं कि जिन्हें अगर आपने क्वेश्चन को समझा, उसके लैंग्वेज को समझा, तो आप आसानी से आंसर कर कर पाते हैं। और कुछ क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो कि आपके जैसे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन हो गए या आपके फुल फॉर्म हो गए, इससे रिलेटेड, मैनेजमेंट से रिलेटेड, तो यहाँ से क्वेश्चन रहते हैं। तो इसीलिए आपके लिए वन लाइनर के थ्रू मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ ये। ठीक है, नेक्स्ट है कर्मचारियों द्वारा किए जाने वाले कार्यों को देखना क्या कहलाता है। तो ये एक तरह से जो कर्मचारी कर, किसी भी संस्था में, साधारण भाषा में समझें, किसी भी संस्था में जो कर्मचारी कार्य कर रहे हैं उन कर्मचारियों द्वारा किए जाने का, वाले कार्यों को देखना क्या कहलाएगा दोस्तों, ये कहलाएगा पर्यवेक्षण। क्या कहलाएगा दोस्तों, ये कहलाएगा पर्यवेक्षण। ठीक है, एक क्वेश्चन आप सभी के लिए है, आप सभी कमेंट करके बताइएगा। ये क्वेश्चन मैंने आप सभी के लिए है, यहाँ पे लिया है, जिससे कि आप सभी कमेंट करके बताएं कि टेलर ने क्रियात्मक संगठन के लिए अगर हम देखें कुल कितने नायकों की नियुक्ति पर बल दिया है, कुल कितने नायकों की नियुक्ति पर बल दिया है किसने, टेलर ने। ये क्वेश्चन का आप सभी कमेंट करके आंसर बताइएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पारस्परिक सामाजिक संबंधों के कारण किस प्रकार के संगठन की उत्पत्ति होती है। पारस्परिक सामाजिक संबंधों के कारण किस प्रकार के संगठन की उत्पत्ति होती है दोस्तों, तो आप सभी को याद रखना है कि अनौपचारिक संगठन की उत्पत्ति होती है। पारस्परिक सामाजिक संबंधों के कारण अगर हम बात करें कि किस प्रकार के संगठन की उत्पत्ति होती है, तो आपको याद रखना है अनौपचारिक संगठन की उत्पत्ति होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जहां कार्य पर खतरा अधिक होता है वहां प्रशिक्षण हेतु अपनाए जाने वाली जो विधि होती है कौन सी विधि होती है, तो आपको याद रखना है प्रकोष्ठ प्रशिक्षण इसे बोलते हैं। जहाँ पर कार्य में खतरा अधिक होता है, जहाँ जो संस्था है आपके, ऐसी कोई संस्था है जहाँ पे जो कर्मचारी हैं उनके लिए कार्य करने में एक तरह से आपके खतरा अधिक है, तो वहाँ पर प्रशिक्षण के लिए अपनाए जाने वाली जो विधि होती है वो कहलाती है प्रकोष्ठ प्रशिक्षण। ठीक है, कौन सी कहलाती है, प्रकोष्ठ प्रशिक्षण कहलाती है। ठीक है, नेक्स्ट है कि यह कार्य देखना कि किसका कार्य है, कि कार्य योजना के अनुरूप चल रहा है या नहीं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि यह कार्य देखना किसका कार्य है कि कार्य जो है योजना के अनुरूप, जो आपका प्लान बना हुआ है, जो आपने प्लानिंग बनाया है उसी के अनुरूप चल रहा है या नहीं। तो कौन देखेगा इसे, इसे देखेगा आपके दोस्तों याद रखिएगा, इसे देखेगा नियंत्रक।
ठीक है, नियंत्रक अगर हम देखें तो इसे देखेगा कि कार्य सही ढंग से चल रहा है या नहीं। ठीक है, नेक्स्ट है चालू परिसंपत्तियां अगर हम देखें तो चालू देयता शुद्ध कार्यशील पूंजी होती हैं। जो चालू परिसंपत्तियां होती हैं ये क्या होती हैं? ये चालू देयता शुद्ध कार्यशील पूंजी होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट है विश्व एक बाजार के रूप में दिखाई देता है। अगर हम बात करें तो ये वैश्वीकरण में, ठीक है, विश्व जो है एक बाजार के रूप में दिखाई देता है, कहाँ पे? वैश्वीकरण में। अब जैसे कि एक आपके पास स्टेटमेंट यहाँ पे आपके सामने है कि स्टेटमेंट, स्टेटमेंट से क्वेश्चन आपके बन जाते हैं कि जैसे आपको बोला गया किसी सामान्य उद्देश्य या उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु विशिष्ट अंगों का मैत्रीपूर्ण संयोजन ही संगठन कहलाता है। ठीक है, किसी सामान्य उद्देश्य या उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए जो विशिष्ट अंगों का एक मैत्रीपूर्ण संयोजन क्या कहलाता है दोस्तों? संगठन कहलाता है। और यह कथन किसका है? तो यह कथन है दोस्तों प्रोफेसर हैने का। किसका कथन है? प्रोफेसर हैने ने यह स्टेटमेंट दिया था कि किसी सामान्य उद्देश्य या उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए विशिष्ट अंगों का मैत्रीपूर्ण संयोजन ही संगठन कहलाता है। ठीक है, किसका कथन है? प्रोफेसर हैने का कथन है। जैसे नेक्स्ट है कि पूर्व निर्धारित लागतों को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? तो याद रखिएगा मानक लागत। पूर्व निर्धारित लागतों को किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा मानक लागत के नाम से आपके देखे तो जाना जाता है। जैसे व्यापार में सर्वहित किस बात की तरफ इशारा करता है? तो ये आपके नैतिकता की तरफ। व्यापार में जो सर्वहित है ये किस बात की तरफ इशारा करता है? तो नैतिकता की तरफ इशारा करता है। किसकी तरफ? नैतिकता की तरफ। एंड दोस्तों आप सभी वीडियो को शेयर नहीं कर रहे हैं, वीडियो को शेयर जरूर कीजिए एंड लाइक जरूर किया करिए। जो आपको क्वेश्चन यहाँ पे कराए जा रहे हैं, अगर आपको ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लग रहे हैं तो आप सभी वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करिए। ठीक है, जिससे किसी तरह से और भी अदर भी सब्जेक्ट की वीडियो भी आपको मैक्सिमम नंबर्स में मिल पाए। चलिए नेक्स्ट है कि अधिकार अंतरण क्या है दोस्तों, कि ये प्रबंध की एक तकनीक है। अधिकार अंतरण क्या है? तो ये प्रबंध की एक तकनीक होती है। ठीक है, अधिकार अंतरण क्या है? तो ये प्रबंध की एक तकनीक होती है। अभिप्रेरणा को प्रबंध का कौन सा पक्ष कहा जाता है दोस्तों? तो ये मानवीय पक्ष होता है। कौन सा पक्ष होता है? तो दोस्तों अभिप्रेरणा को अगर हम बात करें प्रबंध का कौन सा पक्ष कहा जा सकता है? तो ये मानवीय पक्ष होता है आपके। ठीक है, विपणन विचार का विपणन विचार प्रबंध का वह दर्शन है जो विपणन क्रियाओं का मार्गदर्शन करता है। और यह कथन किसका है? तो याद रखिएगा बैकफील्ड। किसका कथन है ये दोस्तों? याद रखिएगा बैकफील्ड का कथन है। विपणन जो है विचार प्रबंध का वह दर्शन है जो विपणन क्रियाओं का मार्गदर्शन करता है। और यह कथन किसका है? तो याद रखिएगा बैकफील्ड का ये कथन है आपका। ठीक है, एक से दो बार आप सभी इन क्वेश्चंस को कर लीजिएगा, जिससे कि अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है तो आप आंसर कर पाए फास्टली। चलिए नेक्स्ट है कि मानव शक्ति की आवश्यकता का अनुमान लगा प्रबंध के किस कार्य के अंतर्गत आता है? यानी कि मानव शक्ति का जो आपके बात करें, मानव शक्ति की जो आवश्यकता है इनका अनुमान लगाना प्रबंध के किस कार्य के अंतर्गत आता है दोस्तों? तो ये आता है आपका नियोजन के अंतर्गत, प्लानिंग, प्लानिंग के अंतर्गत आएगा। यदि मानव शक्ति की आवश्यकता का अनुमान लगाना प्रबंध के किस कार्य के अंतर्गत आता है ऐसा आपसे पूछा जाएगा तो आप बताएंगे कि प्लानिंग के अंतर्गत आता है, नियोजन के अंतर्गत आता है, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रबंध प्रत्येक व्यवसाय का गत्यात्मक जीवनदायी तत्व होता है। किसका कथन है दोस्तों? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। प्रबंध प्रत्येक व्यवसाय का एक गत्यात्मक, यानी आप कह सकते हैं गतिशील, ठीक है, तो गत्यात्मक जीवनदायी तत्व है, यह कथन है दोस्तों पीटर ड्रकर का। किसका कथन है? पीटर ड्रकर का कथन है आपके दोस्तों कि प्रबंध जो है प्रत्येक व्यवसाय का गत्यात्मक जीवनदायी तत्व है, और ये कथन किसका है? तो पीटर ड्रकर का ये कथन है आपके, ठीक है। प्रबंध के सबसे निचले स्तर को अगर हम देखें क्या कहा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको डिटेल में बताया है कि प्रबंध के अगर हम देखें तो तीन स्तर हैं आपके, कौन कौन से? एक निम्न स्तर होता है, एक मध्य स्तर होता है, एक आपको उच्च स्तर होता है, जिसे आप में बात करें तो शीर्ष प्रबंधक के रूप में जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें प्रथम श्रेणी या जो आपके पर्यवेक्षक प्रबंधक भी इसे बोलते हैं। अब पर्यवेक्षक प्रबंध भी आपको एक आपको सुनने को मिला, तो अगर हम देखें पूछा जाए कि पर्यवेक्षक प्रबंध आपके जो प्रबंध के किस स्तर को बोला जाता है, तो आपको पता रहना चाहिए यहाँ पे कि प्रबंध जो आपके प्र-, प्रथम श्रेणी प्रबंधक है, निम्न स्तर का जो प्रबंधक है उसे हम बोलते हैं पर्यवेक्षक प्रबंधक, ठीक है, पर्यवेक्षक प्रबंधक भी आपके बोला जाता है। नेक्स्ट है, नीतियों को क्रियान्वित करने वाला तंत्र कौन सा होता है दोस्तों? तो नीतियों को क्रियान्वित करने वाला क्रियान्वित करने वाला जो तंत्र है वो है आपका संगठन। कौन है आपके? संगठन है दोस्तों, ठीक है। जहां पर अधिक अधिकारों की बात होती है वहां पर कौन सा प्रबंध आता है दोस्तों? तो जहां पर अधिक अधिकारों की बात की जाएगी तो वहां पे उच्च प्रबंध आएगा, क्योंकि अधिक अधिकार किसके पास होते हैं? जो टॉप लेवल का मैनेजमेंट करता है आपके, उसके पास ज़्यादा आपके मैनेजमेंट उसके पास रहते हैं, ठीक है। जैसे बजट तैयार करना किसी संस्था को लेके, तो कई सारे जो कार्य रहते हैं वो आपके उच्च प्रबंधक के पास होते हैं। जब अधिक अधिकारों की बात की जाएगी तो वहाँ पर उच्च प्रबंध आएगा, ठीक है। प्रबंध अगर हम बात करें कैसी प्रतिभा है आपसे पूछा जाए तो ये जन्मजात एवं अर्जित प्रतिभा होती है। किसी किसी का मैनेजमेंट बहुत अच्छा रहता है, किसी कार्य को मैनेज करने में उनके पास ऐसी कला रहती है कि वो आपके उस कार्य को अच्छे से संभाल लेते हैं। तो ये एक तरह से अगर हम बात करें तो जन्मजात भी होती है और ये अर्जित भी किया जा सकता है, ठीक है, अर्जित भी किया जा सकता है और जन्मजात भी होती है आपके। तो प्रबंध कैसी प्रतिभा होती है? जन्मजात एवं अर्जित प्रतिभा होती है, ठीक है। जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रबंध वही है जो प्रबंधक कार्य करता है, कथन किसका है? यह कथन किसका है कि प्रबंध वही है जो प्रबंधक कार्य करता है। तो यह कथन है दोस्तों, यह कथन याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपका बन जाता है। लुइस एलन का कथन है कि प्रबंध वही है जो प्रबंधक कार्य करता है। किसका कथन है? तो लुइस एलन का कथन है, ठीक है। नेक्स्ट है, सम्मेलन से पूर्व की हानि कहाँ डेबिट की जाती है दोस्तों? तो याद रखिएगा ये गुडविल अकाउंट में की जाती है। सम्मेलन से पूर्व की हानि जो होती है कहाँ पर डेबिट की जाती है? तो ये ख्याति खाते में, यानी कि गुडविल अकाउंट में आपके देखें तो ये डेबिट की जाती है। अब जैसे कि नेक्स्ट है आपके आसान सा फर्स्ट चैप्टर आप पढ़ेंगे तो आपको यही मिलेगा कि प्रबंध क्या है। दोस्तों प्रबंध क्या है? तो प्रबंध कला और विज्ञान दोनों है, ठीक है। आसान सा क्वेश्चन है, पर याद रखिएगा प्रबंध क्या है, प्रबंध कला और विज्ञान दोनों है आपके, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है आपको, मैंने एक से दो बार ये क्वेश्चन कराया है कि स्वाट का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आपको याद रखना है एस फॉर होता है स्ट्रेंथ एंड डब्ल्यू से आपके देखें तो वीकनेस, एंड आपके ओ से देखें तो अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट्स अगर हम देखें तो खतरा। तो स्वाट का फुल फॉर्म क्या होता है? स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट्स, ये आपके स्वाट का फुल फॉर्म होता है। यहाँ से आपके पूछ सकता है कि स्वाट, स्वाट जो शब्द है इसमें डब्लू का अर्थ क्या होगा, टी का अर्थ क्या होगा, क्वेश्चन बनेगा तो यहाँ से ऐसे बन सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है विपणन मिश्रण। अगर हम बात करें मार्केटिंग मिक्स की जो अवधारणा का प्रतिपादन है किसके द्वारा किया गया था, तो आपको याद रखना है फिलिप कोटलर के द्वारा। किसके द्वारा किया गया था दोस्तों? फिलिप कोटलर के द्वारा किया गया था। ये बेंच मार्किंग क्या होता है, थोड़ा सा मैं स्पीड के साथ चल रहा हूँ दोस्तों एंड आपको समझाने का भी प्रयास कर रहा हूँ अगर कोई ऐसा प्रश्न आपके सामने आता है तो। तो बेंच मार्किंग क्या होता है, तो ये सफल व्यवसाय के साथ तुलना, ठीक है, सफल व्यवसाय के साथ तुलना करना अगर हम देखें, कंपैरिजन करना एक तरह से बेंच मार्किंग कहलाता है आपके, ठीक है। नेक्स्ट है कि जब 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 सहायक बही की गणना के दौरान कोई गलती होती है तो उसे क्या कहा जाता है, तो आपको मैंने बताया अभी क्या कहा जाता है, एरर ऑफ कॉस्टिंग कहा जाता है। जब सहायक बही की गणना के कोई गणना की जाती है उसके दौरान कोई गलती होती है तो उसे हम कहते हैं एरर ऑफ कॉस्टिंग। क्या बोलते हैं? एरर ऑफ कॉस्टिंग बोलते हैं, ठीक है। औपचारिक संगठन में अनौपचारिक संप्रेषण जाना जाता है किस रूप में, तो यह अंगूरी लता के रूप में जाना जाता है। जो आपका औपचारिक संगठन में अनौपचारिक संप्रेषण जाना जाता है किस रूप में, अंगूरी लता के रूप में जाना जाता है, ठीक है। नियोजन होता है आपके किसके लिए दोस्तों, याद रखिएगा नियोजन जो होता है ना आपके भविष्य के लिए होता है। कोई प्लान आप बनाते हैं ना तो क्या सोच के बनाते हैं कि हमें आगे चल के क्या करना है, फ्यूचर में हमें क्या करना है, ठीक है। तो आपकी क्या होता है, ये भविष्य के लिए होता है आपके। निर्णय, निर्णय जो है विभिन्न विकल्पों के मध्य चयन है, यह कथन किसका है, तो आपको याद रखना है कि जो निर्णय है वो विभिन्न विकल्पों के मध्य एक चयन है। देखिए आपके पास कई विकल्प रहते हैं कि आपके पास, जैसे मैंने आपको पहले भी समझाया था कि आपके पास अगर आप किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके पास कई सारे विकल्प हैं, फिर आप उसमें से एक निर्णय लेते हैं कि मुझे इसे ही लेके चलना है, एक लक्ष्य लेके चलना है कि हम इसकी ही तैयारी करेंगे, तो यही आपके निर्णयन होता है। तो निर्णयन जो होता है ना विभिन्न विकल्पों के मध्य चयन है। यह कथन किसके द्वारा कहा गया था, तो पीटर एफ ड्रकर का ये कथन था कि निर्णयन जो है ना विभिन्न विकल्पों के मध्य चयन है, ठीक है। पीटर एफ ड्रकर का ये कथन था आपके। नेक्स्ट है निर्णयन के संदर्भ में निम्न में से क्या सही है दोस्तों, तो याद रखिएगा निर्णयन के संबंध संदर्भ में अगर हम बात करें तो निर्णयन जो है ना आपका नियोजन का अंग है। निर्णयन क्या है दोस्तों, नियोजन का अंग है आपके, ठीक है, याद रखिएगा। निर्णयन क्या है दोस्तों, नियोजन का अंग है, एक उसका पार्ट होता है आपके निर्णयन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नियोजन मार्ग की सबसे बड़ी समस्या क्या है आपके दोस्तों, तो याद रखिएगा भावी परिस्थितियों की अनिश्चितता। क्या है, भावी परिस्थितियों की अनिश्चितता अगर हम बात करें तो ये नियोजन मार्ग की सबसे बड़ी समस्या होती है, ठीक है। सबसे बड़ी समस्या क्या है, भावी परिस्थितियों की अनिश्चितता, ठीक है। नेक्स्ट है नियोजन की प्रक्रिया किसके निर्धारण के साथ शुरू होती है दोस्तों, तो नियोजन की जो प्रक्रिया होती है ना, जब आपका लक्ष्य निर्धारित होगा, जब आपका कोई उद्देश्य निर्धारित होगा, तभी तो नियोजन की प्रक्रिया शुरू होगी।
पहले तो आप लक्ष्य बनाएंगे, फिर ना उसकी प्लानिंग करेंगे, एक आपको उद्देश्य होगा, फिर उसके आप नियोजना बनाएंगे कि फिर उसका आप नियोजन करेंगे। तो एक तरह से अगर हम बात करें कि जो नियोजन की प्रक्रिया किसके निर्धारण के साथ शुरू होती है, तो लक्ष्य और उद्देश्य के निर्धारण के साथ शुरू होती है। अब अगर हम बात करें कार्यात्मक संगठन का क्या अर्थ होता है दोस्तों, तो विभागीकरण के आधार पर कार्यों की प्रकृति, विभागीकरण के आधार पर कार्यों की प्रकृति जो होती है कार्यात्मक संगठन का अगर हम देखें तो अर्थ देखने को मिलता है आपके, ठीक है। नेक्स्ट है कौन सा कुशल प्रबंध का आधार है आपके, तो निर्णयन। निर्णयन अगर हम देखें तो एक कुशल प्रबंध का आधार हो जाएगा। क्या? निर्णयन एक कुशल प्रबंध का आधार होता है निर्णयन, ठीक है। नेक्स्ट एंड लास्ट आज की क्लास का क्वेश्चन है आप सभी के सामने, और दोस्तों आप सभी शेयर जरूर कीजिएगा इस वीडियो को, एंड जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया उसका आंसर कीजिएगा कमेंट सेक्शन पे। नियोजन का आधार क्या होता है दोस्तों, तो पूर्वानुमान। नियोजन का आधार क्या होता है, तो पूर्वानुमान अगर हम देखें तो नियोजन का आधार देखने को मिलता है आपके। तो ये थे आज के हमारे दोस्तों क्वेश्चन एंड वीडियो को आप सभी लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, एंड आपका जिस दिन भी एग्जाम है आप कमेंट करके बताएंगे आपका एग्जाम किस दिन है, जिससे कि आपके अकॉर्डिंग ही आपको वीडियो प्रोवाइड किए जा सके। एंड डेली मैं एनालिसिस देखता हूँ, उसी के अकॉर्डिंग आप सभी को क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाते हैं, जिस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा, चैनल से जुड़ जाइएगा अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि आगे आने वाले एग्जाम में भी आपको हेल्प मिलने वाली है हमारे द्वारा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.